इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Lesuwin Tablet का उपयोग मतली, उल्टी, नाराज़गी या अपच जैसी गैस्ट्रिक समस्याओं के उपचार में किया जाता है। यह एसिड रिफ्लक्स यानी कि खाद्य नली तक जाने वाला एसिड को भी रोकता है और इसलिए गैस्ट्रोओसोफेगल रिफ्लक्स रोग यानी कि GERD के उपचार में मदद करता है। Lesuwin Tablet का इस्तेमाल सिजोफ्रेनिया और डिप्रेशन को कंट्रोल करने में भी किया जा सकता है। इसे भोजन के साथ या बिना लिया जा सकता है। हालांकि इसे हर दिन एक ही समय पर लेने की सलाह दी जाती है क्योंकि इससे शरीर में दवा का एक समान स्तर बनाए रखने में मदद मिलती है। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें और यदि आपने एक खुराक को याद किया है तो जैसे ही आपको याद आए इसे लें। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट्स में सिरदर्द और थकान शामिल हैं। यह चक्कर आना और नींद आने का भी कारण बनता है, इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान देने की आवश्यकता हो। यदि इस दवा को लेने के बाद मासिक धर्म न आना, दूध का असामान्य स्राव, यौन इच्छा में बदलाव या बुखार हो तो आपको तुरंत अपने चिकित्सक से परामर्श करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।